नमस्कार दोस्तों, वेलकम बाक, इसमें हम बहुत सारे इंपोर्टेंट टोपिक डिस्कुस करने जा रहे हैं, पहला जो टोपिक का वो गवर्नर से रिलेटीड है, तो गवर्नर स्पेसल एड्रस देता है, गवर्नर को अंडर आर्टिकल 176 क्लोज वन के अंदर, गवर्नर है स्पेसल एड्रस देता है, तो आर्टिकल 176 क्लोज वन के अंदर, फर्स सेशन आफ्र इलेक्षन, तो स्टे लेटीड एड्रस देता है, ओजिसको पहली बार उन इतकरती है तो उसको गवर्नर की अट्रस करता है, आलसू छेकंत रिच नभवर्नर को गवर्नर का अंडर्स कर सेशन को माना जाता है तो फर्स सेशन इस बजट सेशन को माना जाता है ठीक है तो यह आपको आर्टिकल 176 के अंदर Constitution में में जाने कि फर्स सेशन अडर्रस करेगा of after election as well as first session of every year governor similarly president है president की power with respect to parliament है यह governor की पावर है article 176 clause 1 के अंदर तो जो governor speech देगा वो क्या है government prepare करती है तो government prepare करती है उसमें government की क्या है policies और agenda mention होते है और इसको read किया जाता है governor के दवारा ठीक है first session में can governor refuse क्या governor refuse कर सकता है इसको पढ़ना recently क्या है तमिल लाडू को governor दो-चार लाइने पढ़के भाग गे थी वहां से session से ठीक है तो it is a constitutional obligation है उसको पढ़ना इसको क्या है speech देना यह constitutional obligation है यह government के द्वारा प्रपेर किया आता है and it is constitutional obligation परन्तु कितना पढ़ना है ठीक है तो माल लेते हैं 50 page का document है उसको पढ़ना जरूरी नहीं है उसमें से एक line पढ़े दो लाइन पढ़े यह governor के description पर है governor अपना डिसाइड कर सकता है कितना पढ़ता है उसमें कोई कुछ नहीं बिगाड सकता बढ़ परन्तु इसको पढ़ना क्या है पढ़ना इस constitutional obligation तो governor need to read but it is not mentioned how much कितना उसको पढ़ना है यह नहीं बताया गया constitution में तो governor के पास क्या होती है immunity होती है ठीक है तो इसमें कोई procedural illegality तो होती नहीं है तो government है उसमें जो court है वो interfere नहीं कती है कितना पढ़े कितना नहीं पढ़े तो इसमें there is no substantive illegality नहीं है इसमें ठीक है आर्टिकल 176 close to क्या करता है आर्टिकल 176 close to के अंदर तो हमने क्या देखा आर्टिकल 176 के अंदर first session after every election is addressed by the governor and first session after every year first session of every year is addressed by the governor ठीक है और इसको यह पढ़ना पढ़ता है constitutional obligation होता है कितना पढ़ेगा इस पे कोई mention नहीं है ठीक है next is motion of thanks जब उसके motion के बाद इस governor के address के बाद motion of thanks होता है प्रेजिदेंट के address के बाद भी क्या होता है motion of thanks होता है तो यह ruling party यो government लेकिया आती है और यह thank करती है governor या फिर प्रेजिदेंट को after the governor address को लाया जाता है it can be moved फिर इसको move किया जाता है इसको ठीक है इस यह pass हो जाता है motion of thanks if motion of thanks not pass नहीं होता है तो क्या है यह defeat मानी जाएगी government की और government को government may need to resign उसके बाद में क्या है no confidence का motion आएगा ठीक है next is governor assent to the bill तो article 200 के अंदर आर्टिकल 200 के अंदर क्या है governor reserve करता है state जो बिल है तो governor can under article 200 गवर्नर can give assent to the bill दे सकता है governor can withhold the bill governor can return कर सकता है ठीक है governor can reserve the bill for the president तो आर्टिकल 200 के अंदर governor can give assent दे सकता है अपनी बिल को तब वो कानून बन जाएगा एक बन जाएगा withhold कर सकता है return कर सकता है reserve कर सकता है president के लिए ठीक है जब वो president के लिए reserve करेगा तो उसमें governor का कोई रोल नहीं रहेगा इसको द्वारा पास कर दे तो गवर्नर को क्या है उसको क्या है consent देनी ही पड़ेगी ठीक है अभी कुछ states की गवर्नर है वो withhold कर रहे थे bill ठीक है तो गवर्नर के पास कोई veto power नहीं होती है विड़ोल करने की ठीक है तो सुप्रीम कोट ने पंजाब के कुछ बिल को इसने विधाल्ट कर लिया था तो फिर क्या है पंजाब की गवर्नर को वाओ सुप्रीम कोट गई थी state of पंजाब वर्सिस प्रिंसिपल सेक्रेटरी और पंजाब गवर्नर है 2003 केसमें इसमें सुप घिक है तो जो जो गवर्नर और इंपावर्ट गवर्नर और या नोट इंपावर्ड घुṣ कोश्याब विद्वेण कर सकते ज्यादा तär था प्रतु असा कोई time limit नहीं देगी है कि वो कितने time के लिए withhold करेगा, तो there is no time limit for the governor as well as president के लिए कोई time limit नहीं है, कि वो कितने time में वो उस बिल को consent दे, अपनी, तो constitution does not prescribe the limit to return, तो यह return करने की भी कोई time limit नहीं है, तो court said that keeping a bill pending indefinite period is inconsistent with the expression as soon as, तो इसको as soon as क्या है रिटर्न करना चाहिए ठीक है बिल को गवर्नर को तो देर इस no time limit ठीक है रिटर्न करने की कोई time limit नहीं है गवर्नर तो गवर्नर यदि रिकनस्ट्रेशन को बेजेगा and it is द्वारा से पास कर दिया असेंबली में तो उसको देना पढ़ेगा ठीक है then reserving for the president a bill governor can reserve for the president and it is constitutionally mandatory है if it is endangering the power of high court यदि कोई गवर्नर का उसमें कोई रोल नहीं रहेगा उस बिल में यदि कोई bill reserve हो गया है तो ठीक है तो फिर प्रेजिडेंट के पास जाएगा प्रेजिडेंट वह अपना consent दे ठीक है गवर्नर के लिए जरूरी था कि उसको देना ही पढ़ेगा consent यदि रिकंसेडर करके return करके प्रेजिडेंट के लिए इसा ज़रूरी नहीं है तो जब भी प्रेजिडेंट को रिजया जाएगा तो गवर्नर का रोल कतम हो जाएगा there is no time limit है टू गवर्नर तू रिट्रान बिल का लिए कोई टायम लिए नहीं है गवर्नर दज नो जुझाई pocket veto इंडिया के constitution में गवर्नर के पास कोई भी pocket veto नहीं होती है next topic वो हमारा है attorney general, तो attorney general article 76 of the constitution में mentioned है he is the chief legal officer होता है government का and president appoint करता है, attorney general को president appoint करता है and in office कब तक होता है जब तक pleasure of president पे जब तक pleasure of president होगा तब तक ये attorney general office में रहेगा ठीक है, तो it is convention ये convention है कि government जब resign करती है, तो attorney general भी resign कर देता है, परन्तु constitutionally ये ज़रूरी नहीं है कि attorney general हो resign करे, तो attorney general इदा chief legal officer of the government under article 176 sorry, article 76 ठीक, article 76 के अंदर है and constitutional ने qualification दी हुई है attorney general की constitution ने qualification दी हुई है क्या qualification है, judge of his, judge owner चे, supreme court की judge की qualification है, वो ही क्या है, attorney general पर लागू होगी, तो attorney general का कोई fixed term नहीं होता है, there is no fixed term qualification क्या है, judge of supreme court qualify होना चाहिए, उसको appoint करने के लिए and it is convention है, कि government resign करतेगा, तो resign करना पड़ेगा, remunation है, वो decide कि जाते है, president के द्वारा, appoint भी किया जाता है, president के द्वारा, remunation है, वो यह represent करता है, president को under his advisory jurisdiction, जो article 143 में है, तो article 143 के अंदर क्या है, president can seek the advice from the supreme court, तो उस case में क्या है, president को यह represent करता है attorney general, ठीक है, article 88 के अंदर तो attorney general has the right to speak and take part in the proceeding of both the houses, दोनों में क्या है, वो भाग ले सकता है, लोगस बाज़ाजिस्वाक की proceeding में, उसकी committees का भी member बन सकता है, it can be a member of the committee यह स्पीकर इसको बनाए तो, ठीक है प्रंतु इसमें क्या है, no right to vote, इसका कोई right to vote नहीं है, he cannot vote, जो है दोनों houses में वोट नहीं कर सकता है, और इसकी committees में यह वोट नहीं कर सकता है, attorney general and attorney general का relationship, state के साथ कैसा relationship है, attorney general का normal employment नहीं है, it is not an employment under government of India के अंदर employment नहीं माना जाता है and it is a council client relationship होता है council client relationship है, attorney general can do private cases कर सकता है with the approval of the government, so with the prior permission of the government, attorney general can practice privately, ठीक है, government के against में कोई case नहीं लेगा and he can be a director of company, so with that with the prior government की permission लेके, वो director of company भी बन सकता है किसी company का director बन सकता है, private cases कर सकता है and council client का attorney general के साथ relationship होता है, इसका कोई right to vote नहीं होता है in both the houses में, ठीक है and article 143 के अंदर president को advisory jurisdiction में ये represent करता है and there is no fixed term नहीं होती है qualification supreme court judge के qualification है, जो है attorney general है, वो assist किया जाता है solicitor journal के द्वारा and assistant solicitor journal और solicitor journal इसको address करते हैं, ठीक है assist करते है, ठीक है solicitor journal and assistant solicitor journal है वो A.G को assist करते है प्रांतु ये जो solicitor journal है और A.S.G है ये constitution में mention नहीं है only the constitution में mention है, attorney general है और state का जो corresponding minister जो होता है, वो है, ठीक है तो state का कौन सा होता है आप मेरे को दाओगे ठीक है advocate journal कहा गया है कि president appoint करेगा judiciary के member को, यानि कि judges को in consultation with the number of the judges ये इतना बोला गया है, number of judges के consultation के साथ ये appoint करेगा, ठीक है constitution में ये इतना ही mention है तो first judge case 1981 में आता है तो वो करता है कि जो consultation है judges के साथ में, वो बराबर नहीं है consultation is not equal to concurrence of judges है, वो judges का सुनाई, president judges की जो बात है उसको माने या नहीं माने, वो president पर निर्बर करता है, ठीक है, तो ये पहले judge case में आया था, ठीक है, तो उसमें क्या है executive की प्राइमेसी को restore किया था first judges case में, पैंतु ये जो सारा case है, वो बदल जाता है, दूसरे judge, second judge case से, second judge case आता है 1993 में, ठीक है, तो उसमें ये पासा पल्ट जाता है, क्योंकि तब second judge case में Supreme Court काता है 1993 की जो consultation है, वो concurrence होगा, यानि कि जो judges जो भी advice देंगे, वो क्या है, president को मानने पड़ेगी, ठीक है, तो यहाँ पर concurrence है, वो CGI second judge case में, CGI plus two senior most judges का, जो जो जहाँ होगा, वो उसको मानना पड़ेगा, in the case of judges appointment, फिर यहाँ से क्या है, judicial primacy स्टार्ट होती है, second judge case से, तो idea of collegium है, वो आहाँ से पहली बार अमर्जोना स्टार्ट होता है second judge case में, ठीक है, फिर third judge case आता है, फिर third judge case 1998 में आता है, पांच साल बाद, तो इसमें कहता है कि consultation is equal to concurrence के बराबर है, और उसको consider करना ही पड़ेगा, तो second judge case में, जो consultation था, वो CGI plus two senior most judges के साथ में था, फिर उसको collegium है, उसको बढ़ा दिया जाता है, CGI plus four judges कर दिया जाता है, तो जो concurrence है, वो CGI plus consultation है, वो CGI plus four judges का, CGI को consult करना पड़ेगा, चार judges के साथ में, ठीक है, प्रेजिंट इन से consult करेगा, पांच जज़े से, तो ये collegium system को institutionalize कर दिया गया है, third judges case in 1998 में, ठीक है, उसके बाद में Parliament लेके आती है, 1999, पार्लेमेंट 99th क्या है, constitutional amendment लेके आती है, अपाइटमेंट करने के लिए, ठीक है, नेशनल NJSE, इसको अपाइटमेंट करने के लिए, 99th constitutional amendment लेके आती है, पर उसको fourth judge case में क्या है, Supreme Court unconstitutional declare कर देती है, ठीक है, पर judicial independence इज़े, Supreme Court declare करती है, इस पार्ट अप बेसिक स्ट्ट्चर अप होते हैं, उसमें जो एक judge होता है, वो क्या होता है, next CGI भी होता है, इसमें, Collegium में, next is Memorandum of Procedure, तो यह first judges case के बाद में से, यह Memorandum of Procedure है, वो appointment of judges के लिए है, यह काफी पुराना है, अभी नए MOP के लाने के बारे में काम बेज़ेगा, Ministry of Law and Justice के पास बेज़ेता है, ठीक है, तो Ministry of Law and Justice अफिर उसको क्या है, सेंटर है, वो गवर्मेंट उसका background चेक कराती है, यह कोई problem नहीं आती है, तो क्या है, उसको recommend कर देती है, President उसको appointment कर देता है, ठीक है, यह यह इदि background चेक करती है, और उसमें कोई problem आती है, तो सेंटर के आज़ इसको नाम को reconsider करता है, और उसको द्वारा से recommend कर देता है, किसी बंदे को नाम को, तो जरूरी नहीं है कि President उसको consent दे, ठीक है, तो President है, President पर कोई time limit नहीं है, कि उसको कितना में appoint करेगा उसको, तो memorandum of procedure is a basically a document है, that is framed by the government, in consultation with the judiciary, तो memorandum of procedure is a document, जो कि government बनाती है, in consultation with the judiciary, for the appointment of judges of high judiciary, that is Supreme Court and High Court, ठीक है, there is no time limit prescribed for the President to appoint a judge, ठीक है, तो judge को appoint करने के लिए, कोई भी time limit नहीं है, यदि, for example, नागेंदर नायक के case में, सुप्रीम, जो तीन बार बेजा था, कॉलीजियम ने नाम को बेजा, तीन बार इनका नाम, नागेंदर नायक का नाम बेजा था, judge को appoint करने के लिए, पर प्रेजिनेंट नहीं किया था, क्योंकि President है, वो Council of Minister है, उसकी एड़ने ड़ाइस पर काम क होती है, next is constitutional bench, तो article 145 of the Supreme Court, Article 145 के अंदर Supreme Court have the rulemaking power होती है, and Supreme Court can regulate its oven, affairs को regulate कर सकती है, subject to the law made by the Parliament, with the prior approval of the President है, President की prior approval लेके Supreme Court अपने जो rules है, वो बना सकती है, उसके लिए, President की prior approval चाहिए होगी, और ये जो है, Supreme Court की rulemaking power है, to regulate करना है, वो Parliament के lawmaking power पर भी depend करती है, ठीक है, तो it can regulate its oven affair, ठीक है, with the prior approval of the President, Article 141 के अंदर hearing है, कैसे hearing होगी, appeal होगी, इसमें matter में, Supreme Court में, High Court में कैसे होगी, वो इसमें decide क्या है, Article 145 के अंदर Supreme Court से related है, Article 145, Clause 3 क्या करता है, number of judges to sit in the constitutional, कोई भी केस आएगा, जिसमें constitution का interpretation होगा, यानकि constitutional bench में कम से कम कितने जज़ होगे, पांच ज़ज होगे, तो constitutional bench में कितने ज़ज होगे, पांच ज़ज़ की bench होगे minimum, and in case of the presidential reference, यदि कोई भी presidential reference होता है, कोई भी, तो advisory judicial आर्टिकल 143 के अंदर, उसमें क्या है, President advice सीख कर सकता है, उसके अंदर, यदि कोई presidential reference आता है, Supreme Court के साथ, तो क्या है, पांच ज़ज़ क bench बैठेगी, वो कम से कम पांच ज़ज़ की बैच होगी, वो क्या है, एडवाइस देगी, Supreme Court को, President को advice हो, वो पांच ज़ज़ की बैच देगी, तो minimum 5 ज़ज़ है, constitutional bench में भी पांच ज़ज़ होगे, कम से कम, और presidential reference case में भी क्या है, minimum 5 ज़ज़ होगे, ठीक है, and article 145 के अंद state versus state है, state versus union territory है, उसका जो case है, वो original jurisdiction के अंदर आता है, next is SLP, SLP क्या होता है, Supreme Court का discretion पर depend करती है, special leave petition, and कोई भी अंदर, appellate jurisdiction के अंदर क्या है, कि कोई भी case है, वो High Court से Supreme Court जाता है, तो उसके लिए क्या है, High Court का certificate चाही होता है, परन्त, कुछ मेंटर में High Court certificate नहीं देती है, तो High Court जब certificate नहीं देती है, तो क्या है, SLP के थुरू Supreme Court में जाया जा सकता है, ठीक है, तो SLP is special leave petition है, जो की Supreme Court के discretion पर निर्बर करती है, ठीक है, and ये it is not a matter of right, बन्त, ये Supreme Court का discretion है, SLP, ठीक है, तो इसको जो interested water river distributor है, वो SLP के सुने जाते हैं Supreme Court में, ठीक है, it is not mandatory for a CGI to be part of constitutional bench तो constitutional bench का CGI का part होना ज़रूरी नहीं है, CGI can be part, cannot be part, ठीक है, and judicial matter में क्या है, CGI is equal to all the other judges के बराबर होता है, CGI और Supreme Court के सारे judges बराबर होते हैं, judicial matter में, प्रंतु administrative matter में क्या है, primacy होती है, CGI की, ठीक है, and largest अभी तक की कौन सी bench मनी है, 13 judge bench मनी थी, case 1 भारती case में, next is CGI is the master of roster, तो CGI is master of roster होता है, ठीक है, decide the case का, कौन सी bench को किस bench को जाएगा, यह decide काता है, case allocation को decide काता है, and roster क्या होता है, roster, roster is the system of location of the cases to the benches, तो roster है, वो कौन सी bench को किसा case जाएगा, उसको roster बोलते है, ठीक है, according to Supreme Court rule, Supreme Court registrar, Supreme Court का registrar है, he shall prepare a roster, as per the direction of the CGI, तो CGI के direction पे, Supreme Court का जो registrar है, वो क्या है, वो roster को prepare करता है, on the direction of CGI, ठीक है, master of roster कोन होता है, CGI, प्रनतो उसको prepare कोन करता है, CGI, Supreme Court का registrar, on the direction of Supreme Court, on the direction of CGI, ठीक है, Chief Justice of India के direction पे प्रपेर करता है, next is All India Judicial Service, तो अभी recently, President ने इसको recommend किया था, कि उसको बनाया जाए, ठीक है, तो तीन इंडिया में है, कौन-कौन से आप में रखो, बताओगे, All India Services, ठीक है, तो New All India Service कैसे create की जा सकती है, जब आज यसे बाद two-third majority से, पास करे, resolution को पास करती है, तब इसको prepare, फिर दूसरे house में जाएगी, फिर वो consider करेगी, ठीक है, तो इसको लिए क्या initiative करने के लिए, आज अभी case होती है, state PSC plus high court मिलके इसको decide करते हैं, ठीक है, तो आप देख ले न, judicial judges के appointment है, तो ये भी क्या है, अभी recently क्या है, district judges को Supreme Court ने क्या बोला था, district judiciary के independence क्या है, वो basic structure भी है, तो district judges हो हमारे लिए बहुत important हो जाएगा, इस बार, ठीक है, तो next is Mediation Act 2023, तो इसमें हम थे हैं, Mediation, alternative ADR के type, there are four type of ADR है, negotiation है, Mediation है, conciliation है, arbitration है, चार तरह के ADR के type है, alternative dispute resolution, तो Mediation इस इसे ADR होता है, alternate dispute resolution, बिना court के, ये dispute resolution है, ठीक Negociation होता है सबसे Informal, mediation, conciliation, arbitration Nous nément方向 arbitration की तरफ जाते हैं तो क्या है। इसकी जो formality है वो increase होजाते है Complex procedure वो increase होजाता है Negotiation क्या होता है, वो informal होता है इसके इसके कोई भी law की जुरूत नहीं होती है There is a no Standalone law इसके लिए कोई law नहीं है Informal होता है negotiation तो इनके बीच में क्या है तो इनके बीच में क्या है एक मेडियेटर होता है ऩो फेस्लेट करती है उनके बीच में बातचीत है वो फेस्लेटेट याता है वो दोनों पार्टी को असेप्टेबल होगा तब युसको लागू किया जाता है Mediation में, तो Mediation में Mediator होता है, जो facilitate कराता है between Party 1 and Party 2 के भीच में बातचित को, उनके भीच में बातचित को, अंके भीच में SURLAY कराता है, arbitration क्या होता है arbitration is most formal होता है 아nda, तो ये arbitration है तो कोई भी जो contract signing होता है, तो उसमें mention होता है कि कौन कौनसा dispute resolution process क्या होगी तो arbitration is a formal process है तो agreement lay down the arbitral proposal होता है वो agreement में ही जो पहले ही उसको lay down होता है कि parties क्या-क्या follow करेगी process follow करेगी ठीक है तो arbitrator है वो third party होती है वो award देती है ठीक है तो arbitrator का arbitration award होता है जो कि third party देती है और ये binding होता है ठीक है नेस्ट इस reconciliation, conciliation में वो भी थर्ड पाटी है, conciliator which facilitate the dispute resolution को facilitate कराती है, यहां पर क्या है वो अपना सुझाओ दे सकती है, conciliation, conciliator होता है, वो facilitate कराता है, mediation में में हम ने देखा, वो भी क्या है, उन दोनों के बीच में बात चीछ फेसिलेट कराता है, प्रतु वो आपर वो अपना solution दे सकता है, ठीक है, and even if not agreement नहीं है, तब भी क्या है conciliation को प्रबोज किया जा सकता है, arbitration में क्या है, वो agreement होता है, तब भी उसको arbitration में जाता है, प्रंदू इसमें क्या है, ये recommend कर सकते है conciliation के लिए, बिना इसा कोई agreement होए भी, next is government ने क्या है, mediation act 2013 पास कर दिया ह तो very very important mediation act, तो इसने क्या है, voluntary pre litigation mitigation कर दिया गया है, जो pre litigation mitigation होगा, जो क्या होगा, mediation, ठीक है, pre litigation जो mediation है, mediation है, वो क्या है, voluntary होगा, ठीक है, mandatory नहीं होगा, पहले mandatory था, अभी क्या है, उसको voluntary कर दिया गया है, बिल में, ये mandatory था, प्रंदू उसको अभी government ने voluntary कर दिया है, तो याद रखना है कि it is voluntary, pre litigation, mediation, ठीक है, दूसरा क्या है, strain cases है, वो mediation से exclude किया जा सकते हैं, for example, heinious crime है, serious offenses है, उ क्या time limit है, 120 दिन के अंदर इसको request को resolve करना पड़ेगा, 120 दिन, ठीक है, 120 दिन और उसको extend किया जा सकता है, mediation को by 60 days, ठीक है, तो 120 plus total, 60 हो जाएगी, तो एक total 180 दिन की timeline है, इस act के अंदर mediation council of India established की गई है, mediation council of India का का क्या होगा, registration, regulation, employment of mediators, यानिकि जो mediation service professional होगे, उनको य mediation council of India, next is community mediation के लिए provide किया गया है, इस act के अंदर, online mediation को provide किया गया है, इसके लावा, mediation settlement agreement है, तो mediation settlement agreement होगा, जो parties के बीच में, जो पहुंचेगा, उसको enforceable बनाया गया है, इस act के द्वारा, and however, यदि किसी case में, वो fraud के द्वारा, जो है, sign किया गया है, fraud या फिर corruption के द्वारा, वो settlement sign करने की कोशिश होती है, तो क्या है, वो enforceable नहीं होगा, ठीक है, in general, ये enforceable होगा, mediation settlement agreement will be enforceable, ठीक है, and parties can withdraw after two sittings है, एक बार सुरू कर दिया mediation proceeding, तो two sittings के बाद में, उसको withdraw कर सकती है, ठीक है, तो two sittings के बाद में, इसको withdraw कर सकती है, तो important provision कौन कौन से होगे, mediation act 2023, voluntary, pre-litigation mediation, certain cases, देसे की serious cases है, इसके preview में में नहीं आएंगे, time limit क्या है, 120 plus 60, 120 सी देज हो community, then, इसमें क्या है, community mediation provide क्या गया है, online mediation provide क्या गया है, mediation settlement agreement होगा, वो enforceable होगा, ठीक है, and fraud के case में, वो enforceable नहीं होगा, ठीक है, parties can withdraw after two sittings के द्वारा, two sittings के बाद में, mediation से withdraw कर सकती है, parties, next is criminal justice system, तो इसमें हम पढ़ेंगे, जो नए laws आएं, तो भारतिया नाय सहिता है, उसने replace किया है, IPC को, भारतिया नाय सहिता ने replace कर दिया है, IPC को, बारतिया नाय गरिक सुरक्षा सहिता है, उसने CRPC को replace किया है, and भारतिया साक्षे अधिनियम, भारतिया साक्षे अधिनियम ने replace किया है, Indian Evidence Act को, ठीक है, तो यह जो laws है, criminal justice system के जो laws है, वो 1 जुलाई 2004 से लागू होंगे, ओमनिस्टर ने बोला है, चो criminal laws है, जैसे कि IPC है, CRPC है, preventive detention है, यह concurrent list में आते हैं, इसलिए क्या है, center government ने इन laws को बनाया है, IPCC criminal law है, IPCC, CRPC, preventive detention है, यह concurrent list में आते हैं, याद रखना, and police and prison है, जबकि police and prison है, वो किसमें आते है, state list में आते हैं, ठीक है, police and prison are part of the state list, ठीक है, तो government लेके आई है, भात्यन नाय सहिंता एक, भात्यन नाय सहिंता एक, दो हजाते ही सपास कर दिया गया है, इसके अंदर, important provision देखें, तो पहला क्या है, crime against the child and criminal है, child and woman है, ठीक है, तो crime against child and woman, criminal नहीं आएगा, यहाँ पर woman आएगा, child and woman, ठीक है, तो जैसे यह जो एक्ट है, वो डिफाइन कता है, भात्यन नाय सहिंता है, वो डिफाइन कता है, cruelty against woman को डिफाइन कता है, it penalizes the sexual harassment under the false pretext of marriage, ठीक है, and first time, इसमें पहली बार क्या है, भात्यन नाय सहिंता में, organized crime के लिए provisions दिये गए है, उसके लावा, mob lynching को इसमें punishment दी जाएगी, mob lynching क इसमें define कर दिया गया है, criminal act declare कर दिया गया है, mob lynching को, इसने एक्ट ने terrorism को define किया है, on the line of UAPA की जो definition है, उसके दार पे इसको क्या है, terrorism की definition define की गई है, इसने remove कर दिया है, sedition, sedition term has been removed, प्रन्तु section 152 add कर दिया गया है, तो sedition है, वो term remove कर दिया है, ठीक है, and section 152 है, वो add किया गया है, section 152, it deals with the, any act which undermine the sovereignty and unity of India को जो undermine करता है, वो उसके साथ deal करेगा, section 152, जबकि sedition has been removed, तो cyber crime है, वो उसमें add कर दिया गया है, ठीक है, नए type of crime, cyber crime add कर दिया गया है, adultery है, it is not a prior, adultery, इसका part नहीं है, ठीक, adultery क् पार नहीं होगी, and जो marital rape है, they are also not the criminal offense, उनको भी criminal influence नहीं माना गया है, इस act के अंदर पहले भी नहीं माना जाता था, अब भी क्या है, वो, इसके criminal offense नहीं है, ठीक है, अभी भी, community services है, तो PT, जो चोटे मोटे crimes है, PT offenses है, उनके लिए community service कर सकते है, community services punishment for the PT offenses, PT offenses पहली बार इ नहीं हिता में, इसके लाबा, इसने include किया है, trial in absentia, तो trial in absentia has been included, इसका मतलब क्या है, कि जो offender होता है, यदि वो present नहीं है, तब भी क्या है, उसको trial को complete कर लिए जाएगा, तो conduct of the trial and procurement of the judgment, even in the absence of the offender, ठीक है, and इसमें क्या है, 0FIR को, पहली बार इसके में provision दिया गया है, can file in, 0FIR can be file in, any jurisdiction में, इसमें file की जा सकती है, 0FIR, उसके लाब, electronic trial है, वो, को इसमें मन्जूरी दे दी गई है, electronic trial है, वो conduct किया जा सकते है, electronic inquiry भी conduct किया सकती है, तो what are the important provisions of it, तो important provisions देखें, तो बातिया नाय सहीं, तक important provisions क्या है, child and woman है, उनके crime है, उनको stringent penalty दे गई है, ठी इसके लाबा, फर्स्ट टाइम है, इसमें organized crime को include किया गया है, mob lynching को crime declare कर दिये गया है, terrorism को include किया गया है, definition को sedition remove कर दिये गया है, section 152 add किया गया है, ठीक है, cyber crime को इसमें include किया गया है, adultery इसी का part नहीं है, ठीक है, उसके लाबा, जो miracle tape है, वो भी अभी क्या है, criminal offense नहीं ह गया है, उसके लाबा, इसने trial in absence या, जो offender है, उसकी गया मुझी में trial को complete किया जा सकता है, zero FIR है, वो कहीं किसी भी jurisdiction में file की जा सकती है, ठीक है, और इसने electronic trial को मन्जूरी दे दी है, ठीक है, then FIR और चाल सिट के बीच में क्या difference होता है, FIR is the first information report होती है, ठीक है, तो जो प FIR register की जाती है, इसमें guilt is not established, तो अभी कहा है, अभी inquiry भी नहीं हुए है, तो guilt कैसे established हो जाएगा, second is charge seat होती है, ठीक है, तो charge seat is the final investigation, तो charge seat is the final investigation report होती है, प्लिस की, यह भी कहा है, cognizable offense में, जो की final report होती है, इसको बोलते है, charge seat, ठीक है, इसमें कहा है, यह present की जाती है, charge seat is presented to the court, इसमें guilt को establish किया जाता है, दो सी कोन है, वो यह बताया जाता है, इस report में, trial is, इसी basis पे trial स्टार्ट होती है, charge seat पे बेसिस पे, charge seat जो trial है, court में स्टार्ट होती है, ओन दी बेसिज़ों, ती charge seat, ठीक है, charge seat is not a public document, नहीं होता है, charge seat is not a public document, सुप्रीम कोर्ट ने बोला है जो F.I.R. है, F.I.R. is a public document है, जबकि charge seat public document नहीं है, ठीक है, तो इन दोरों के बीच में आपको difference पता होने चाहिए, next is plea bargaining, plea bargaining has been included in भात्या नागरिक, सुरक्षा सहिता है, उसमें include कर ली गई है, भात्या नागरिक सुरक्षा सहिता में, ठीक है, तो it is when the, इसमें क्या होता ह है, कोई भी माल लेते हैं, उसको पहले पढ़ लेते हैं, ठीक है, तो पिला बारगिनिंग is when the accused please guilty to a lesser charge, और in exchange of a lenient punishment, for example, किसी को 5 साल की सजा होनी है, और ये पिला बारगिनिंग में उसको बोला दिया जाए, कि तू अपना वो कि क्राइम को कबूल कर ले, तेरे को दो मेहन की सजा होगी, फिर चूट जाएगा, ठीक है, तो इससे क्या है, जो कोट का जो खर्चा बद जाएगा, ज़्यादा ट्राइल लंबा ट्राइल नहीं चलेगा, ठीक है, तो ट्राइल लंबा नहीं चलेगा, यदि वो accused accept कर लेता है, तो उसको ठीक है, तो प्ले आप बारगि को guilty plead कर लेता है, इन exchange of lenient punishment, ठीक है, objective is to avoid the complicated trial को ये avoid करेगा, and it is a bargaining between the prosecutor and accused के बीच में ये bargain होती है, भारत में इसको दो जाच्छा में पहली बार इसको लागू किया गया था, इंक्लूड किया गया था, प्ला बारगिनिंग वाज इंट्रूच्ड इंट्रूच्ड इंट्र प्ला बारगिनिंग इस प्ला बारगिनिंग इस नॉट अप्लिकेबल इन सीरियस ऑफैंस में ये एप्लिकेबल नहीं होगी, and it is applicable in the less serious cases में प्लागिनिंग है, वह बारगिन किया था था है, and where the imprisonment जहांपर जैल है, वो 7 साल से कम को हो, ठीक है, जहांपे imprisonment साथ साल के कम की सजा हो उसमें क्या है प्लाफ बार्गेनिंग हो सकती है तुम यह असेट कर लो किसी निर्दोस को ही सजा दे दो ठीक है तो इस उड़ नॉट भी कॉर्शिव नहीं होनी चाहिए यह यह वालेट करेगी सेल्फ इंक्रिमिनेशन जो आर्टिकल 20 के अंदर है उसको वालेट करेगी तो कोर्ट करेगी इसको जुडिशाल ऑबरसाइट होगी ठेक है करेंगे इसको प्लाफ भार्गेंग को प्लाफ पर नहीं कता है रियर ओलаст क्या होती तो बोट आप दी कंडिशनल रिलीज है, इसको सजाब से जा चुकी है, जिसको सजाब मिल चुकी है, ठीक है, यह कंडिशनल रिलीज होती है, परोल परोल is not a right, नहीं होता है, और यह कहा है, special circumstances में दी जाती है, परोल, तो some need और specific need है उसको meet करने के लिए दी जाती है यह executive को discretion पर होती है since the prison are in the state list है state list में आते हैं तो state सरकार इसको इंडियन तरिक करती है prison को तो prison authority decide करती है किसी को प्रेल अंडर दी जो state prison law है उसके अंदर यह decide करती है कि उसको क्या है यह देनी है या नहीं तो हर state में अलग-अलग prison law होते है तो executive और prison authorities को decide करती है और Indian prison act है वो model law है उसमें भी mention है परन्तु state का अपना क्या है rules होते है prison के regarding तो it is for a specific reason के लिए होती है तब इसको दी जाती है parole को और good behavior के लिए इसको दी जा सकती है specific reason and good behavior दोनों हने चाहिए तब इसको परोल दी जाएगी परोल का जो पीरेड होता है it is not discounted from the imprisonment जो imprisonment है सजा मिली हुई है उससे discount नहीं किया जाता है for example किसी को 10 साल की जेल मिल गी है और इसने 5 साल सजा काट लिए फिर वो माल लेते हैं एक साल के परोल पर बाहर आ जाता है तो फिर क्या है उसको क्या है वो बाद में सरौ करनी पड़ेगी तो उसको चार साल की सजा नहीं रहेगी तो उसको क्या है 5 साल बाद में सरौ करनी के बाद में पूरा 5 साल बाद में सज्व करना पढ़ेगा, ठीक है, तो ये कम नहीं होगा, ठीक है, तो यहां पर सजा कम नहीं होगी, ठीक है, बाद में उसको सजा कातने पढ़ेगी, जोब कि फरलो क्या है, फरलो is given for long term imprisonment, किसी को ज़दा 20 साल की सजा होगी है, उस case में दी जाती है, long term इसको दी जाती है, फर्लोट, ठीक है, तो it is not specific matter के लिए नहीं होती है, it is a matter of right, तो furlough is a matter of right है, its purpose is to enable a person to have a social ties, ठीक है, जो दोसी है, उसको social ties हो, ठीक है, and family वगेरा हो, ठीक है, तो long term imprisonment के लिए furlough दी जाती है, no specific matter के जुट नहीं होती है, it is a matter of right है, and it is a reformative process होती है, है, furlough के लिए, reform करने के लिए प्रोसेस होती है, तो division is available, इसमें division available होता है, for example, हमने अभी देखा था कि उस 10 साल की सजा हुई है, और 5 साल उसने काट चुके हैं, और 5 साल बाकी है, तो 5 साल में क्या है, उसको जड़ी एक साल की वो furlough पर रिलीज आता है, तो उसको क्या ह जबकि furlough में उसको discount कर दिया जाता है, उसकी division है, वो कम हो जाती है, फरlough में कम नहीं होती है, next is river water dispute, तो water है, वो state list में आता है, entry 17, ठीक है, तो state list के entry 17 में water है, और interstate water है, जबकि interstate river water है, वो आता है, union list में entry 56, तो water लोजगा mention है, entry 17 and entry 56, entry 56 deal with the interstate river water, union list में, article 262, तो parliament में, may by law provide or educate the interstate river water dispute को regulate कर सकती है, उसी के लिए क्या है, parliament ने दो act बनाए है, interstate river water act 1956 and river water, river board act 1956, यह दो act बनाएगे है, interstate river water act 1956 and river board act 1956, यही जो article 262 है, बास दी supreme court or any court from the, any court from the educating, जो matter है, वो interstate water dispute से वो इसके jurisdiction में नहीं आएगा, supreme court के या फिर किसी भी court के, तो यह, इस court आ रहे है, barred from hearing the cases, under article 262, parliament can mark the laws, और parliament ने दो लोग बनाए है, interstate river water dispute act 1956 and river water board act 1956, ठीक है, प्रन्तु हमने अभी देखाया है कि supreme court से कुछ भी, special leave condition में क्या है, स्प्रिम कोट है, वो interstate water river dispute को सुन सकती है, ठीक है, special leave petition SLP में सुनती है, फिर इस वो, interstate river water dispute act है, उसमें क्या, interstate river water dispute act 1956 में क्या प्रसीडिंग है, कोई dispute हो जाता है, तो जो पार्टी होती है, पार्टी दो state होगी, ठीक है, उन में से एक पार्टी है, एक या दौनों पार्टी है, वो center government के पास जाएगी, और center government को बोलेगी, कि उसके लिए क्या है, वो tribunal बना सकती है, तो center government के पास जब dispute पे कोई complaint आती है, तो central government can constitute ad hoc tribunal constitute कर सकती है, ठीक है, तो उस dispute को dispute करने के लिए, resolve करने के लिए ad hoc tribunal है, यानि कि temporary tribunal है, वो central government बना सकती है, ठीक है, तो पार्टी के पार्टी है, वो supreme court में जा सकती है, थरोदिस SLP के दवारा जा सकती है, special leave petition, ठीक है, तो special leave petition है, वो supreme court के discussion पर निर्वर करेगी, and it can guarantee, और it can not guarantee, वो supreme court पर निर्वर करेगा, ठीक है, next is very very important act, election commission, election से related है, chief election and other election commission act, 2023 ये पास होगा था, ठीक है, तो election commission है उसके appoint कौन करता है, election commission है उनकी appointment है, वो अपुइंट करता है, तो number of judges, number of इनका, जो chief election है, वो कौन, decide करता है, president decide करता है, कितने chief election commissioner होगे, तो उसका number है, वो भी क्या है, वो president decide करता है, appointment हम shelter जाद रख़ना है, president number decide करता है, parliament नहीं क्यों नेूचा है, आगर तरु Symphony है, एक सुर्जा करता है, to enact a law for appointment, service condition and tenure के लिए, तो पहले ऐसा कोई law नहीं था, ठीक है, अभी सुप्रिम कोर्ट ने 2020 में एक judgment दिया था कि, जो चीफ election commissioner है, और दूसरे other commissioner है, तो उनकी जो appointment है, वो प्राइम मिनिस्टर, CGI और leader of opposition करेगा, तो ये सुप्रिम कोर्ट का judgment था, ठीक है, तो until department, जब तक य ये सुप्रिम कोर्ट ने बोला था कि, पार्लेमेंट, CGI प्लस leader of opposition, सुप्रिम कोर्ट, ये election commission के appointment करेगा, until ये पार्लेमेंट, जब तक ये पार्लेमेंट, ये जो law है, इस कानून के अंदर जो दिया हुआ है, वो नहीं बनाती है, ठीक है, तो पहले तो law नहीं था, पिर त इसके अंदर, president article 324 के अंदर, election commission को appoint करता है, ठीक है, तो president appoint करता है, article 324 के अंदर, election commission, ठीक है, ये president है, वो किसके recommendation पे appointment करेगा, selection committee के recommendation पे appointment करता है, selection committee है, वो search committee के recommendation पे, इनको लेती है, तो selection committee में कौन-कौन है, पहले हम selection committee में नेखेंगे, तो prime minister है, leader of opposition है, और cabinet minister है, ठीक ह तो इसमें क्या है दो तो government के मिनिश्ट रोगई और एक leader of opposition है वो selection committee हैं, फिर वो recommendation देगा प्रेज़िदिन्ट को फिर क्या है, वो recommendation देते हैं प्रेज़िदिन्ट को, फिर अपउइंट करता है ठीक है, तो उनको क्या है, इनको क्या है, selection committee को assist करती है गुप यह यह तीन मेंबर वोड़ी है यह पांस नाम है वह सुझाती है किसको सिलेक्षिन कमेटी को यह 5 नाम को एक लिए 2 पांचन कमेटी इनहीं पांच नमों को इसके लावा भी नाम को धुल को सकती है जब जिरूरीक नम को सकती है तो selection committee can also consider other than these fine names recommended by the search committee, what is the act के अंदर क्या है, eligibility criteria बताया गया है, कौन अभी क्या है, election commission बन सकता है, तो who can, eligibility criteria क्या है, इसके लिए, he should be secretary to the government of India, or held the equivalent post, या तो वो secretary रहा हो, या पर उसके कोई equivalent post है, government of India में उसने रहा हो, तब उसको ये eligible होगा, election commission के लिए, यानि कि ये bureaucrats हैं, वो भी eligible होंगे, salary है, salary will be similar to judge of Supreme Court के salary, similar होगी, election commissioner की, and tenure है, इसका कितना रहेगा, CEC and DC का tenure है, वो 6 साल, या फिर 65 साल, ठीक है, जब तक वो retirement की age तक में पोइंटे है, the tenure will be 6 year, or 65 year, whichever is early, then as reappointment is, चीफ election commission के reappointment नहीं हो सकती, चीफ election commission cannot be reappointed, जब कि election commissioner है, उसको क्या है, चीफ election commission product किया जा सकता है, उसको chief election commissioner apply आपॉयंट किया जा सकता है, ठीक है तो उसका promotion to हो सकता है, चीफ SEC में परंतु उसे पोस्ट पे बेसी का, वो इजन का ही appointment नहीं होगा, है, he can resign to the president, ठीक है, election commission, next is electoral bond, तो ADR versus Union of India case 2024 में, Supreme Court ने electoral bond scheme को unconstitutional declare कर दिया है, and because it is violated of the article 19 clause 1, clause A, तो article 19 1 clause A, ठीक है, तो यह right to information है, उसको यह violate करती है, and यह scheme है, electoral bond को इसको यह unconstitutional declare कर दिया गया है, ठीक है, याद रखना है कि यह right to information है, उसको वाइलेटिव है, इसलिए, यह unconstitutional है, तो electoral bond scheme है, वो लाएगी थी, Finance Act 2017 के द्वारा लाएगी थी, and Finance Act 2017 नहीं, Representation of People Act 1951 को amend किया था, income tax को amend किया था, और Companies Act 2013 को amend किया था, ठीक है, तो इन तीनों में जो भी amendment हुए था, Finance Act 2017 के द्वारा, उनको क्या है, Supreme Court ने फिर unconstitutional declare कर दिया है, यानि कि इनकी जो provision है, वो अभी क्या है, valid होंगे, ठीक है, तो क्या-क्या changes किये थे, changes introduced were, under the representation of people Act 1951 के अंदर electoral bond scheme थी, electoral bond scheme exempting the political parties from the disclosure of the donation received from the electoral bond, तो दे वर the political parties थी, electoral bond scheme के अंदर, वो exempted थी from the disclosure of, कौन उसको क्या है, कितना चंदा दे रहा है electoral bond से, वो उसको disclose करने के लिए, परनतु ये अभी क्या है, उसको disclose करना पड़ेगा, तो SBI ने सारा disclose कर दिया है, चंदा का ड़ेटा, ठीक है, and they were exempted from the disclosure, ठीक है, इसके वारा एक और amendment के गया था, income tax exemption के द्वारा, तो उनको क्या है, इससे जो, electoral bond से, जो, जितने में पैसे मिले हैं, तो no need to pay, उस पर tax नहीं, pay करने के जूँ नहीं थी, और इसका, भी क्या है, इसको भी unconstitutional declare कर दिया गया है, and companies act 2000, companies act के अंदर क्या है, earlier, only the profitable company, पहले क्या होती थी, electoral bond scheme से पहले, only the finance act 2017 से ही, पहले क्या थी, only वो company, जिसको जो profitable थी, वो चंदा दे सकती थी, electoral चंदा दे सकती थी, and उनका क्या है, वो भी कितना दे सकती थी, उस पर limit थी, 7.5% of the, their last three year का जो net profit था, उसका भी क्या है, 7.5% वो इलेक्टोरल चंदा दे सकती थी, तो earlier, under the company's tax के अंदर, only the profitable company with the, whose profit है, अपने profit का वो 7.5% of the company's average net profit in the preceding three year can be given as an electoral donation, and this cape was removed, इस cape को पहले क्या है, remove कर दिया गया था, finance act के द्वारा, तो इस cape को फिर क्या है, अभी restore कर दिया गया है, ठीक है, तो यह याद रखना है कि यह जो है, केप है, वो 7% वाली, यह exist करती है अभी, ठीक है, तो यह exist करनेगी, ठीक है, unconstitutional declare करने के बाद में, यह exist करती है, साध साथ वाली, सुप्रेम कोट has declared these amendments unconstitutional, इनको declare कर दिया गया था, तो right to information वाला, ठीक है, next is right to privacy, right to privacy के अंदर, right to privacy है, तो judgment आया था, पुटा स्वामी judgment ठीक है, तो केस्टा स्वामी जजमेंट इसन तीन, त्री mode of privacy को डिस्कस करता है, बोडिली प्राइवेसी, डिसीजनल प्राइवेसी और इनफोर्मेशनल प्राइवेसी ठीक है, तो right to privacy एक्जिस्ट करता है, and these are two for a dignified life के लिए जो right to privacy एक्जिस्ट करता है, for a dignified life, ठीक है, right to a dignified life, then right to informational privacy है, तो सुप्रीम कोर्ट सेंटर सरकार नहीं यह बोला था कि जो आपने यह right to privacy दिया है, तो right to informational privacy दी थी, ठीक है, जो इसमें केस पुटा स्वामी केस में दीगे थी, इसके द्वारा right to informational privacy है, अभी देखाता है, यह declare कर दीगे थी, ठीक है fundamental right, then, तो यहाँ पे क्या है, right to informational privacy center बोलता है, कि जो right to informational privacy to political affiliation is protected center यह सा करता है, परन्तु सुप्रीम कोर्ट नहीं कहता है, कि जो, जो है informational privacy exist कती है, कि आपने कौन सा political association है, उसके लिए तो privacy है, तो right to informational privacy to political affiliation is there, तो right to informational privacy to political affiliation के लिए तो है, परन्तु आप कितना चंदा दे रहे हो, वह इस में प्रटेक्टिड नहीं है, क्योंकि चंदा दे के आप क्या है, गवर्मेंट की policies को influence कर सकते हो, ठीक है, तो that amount to corruption also हो, However, the financial contribution, financial contribution है, तो यह expression of support के लिए भी दिया जगता है, या फिर quid pro quid, यानकि कुछ contribution इस उम्मेद में दिया सकता है कि वह फाइदा हो, गवर्मेंट की influence करने के लिए policies को, तो no protection for financial contribution के लिए कोई protection नहीं है, and right to privacy to political affiliation exist करता है, it does not extend to the financial contribution, which made to influence the policies को influence करने के लिए बनाए गया हो, ठीक है, वो चंदा दिया गया हो, उसको यह extend नहीं करेगा, next is simultaneous election, तो it is one nation, one election का बात चल रही है, तो part 15 of the constitution deal with the election के साथ डिल कता है, रामनाथ comment committee थी उसने recommend किया था कि यह simultaneous election भात में किये जाए, ठीक है, तो one nation, one election क्या होगा, यह कि synchronized election होगा at all the level, that is log sabah, state legislative assembly and local body, यह तिनों पर एक इस टाइम पर election हो, synchronized election ठीक है, amendment कौन कौन से amendment की जूत करने की पड़ेगी, क्या क्या क्या, log sabah के लिए क्या article 83 है, वो duration of house बताता है, उसको amend करने की जूत पड़ेगी, duration of house कितने रहेगी, तो log sabah के case में 83, and state legislative assembly के case में article 172 है, वो भी duration को बताता है, तो उसको भी amend करने की जूत पड़ेगी, 83 एक सो बेतार, state legislative, then article 85 है, वो deal करता है, session dissolution and prorogation of the parliament को deal करता है, ठीक है, लोग सबागो ही किया जासता है, dissolution, तो article 85 है, उसको भी amend करने की जूत पड़ेगी, स्टेट legislative assembly के case में article 174 deal करता है, session dissolution है, उसको प्रorogation को, article 356 है, जो कि state constitutional failure है, उसको भी क्या है, अमेंड करने की दूत पड़ेगी, one nation, one election से, article 83, article 172, article 85, article 174, and article 376 को अमेंड करने की जूत पड़ेगी, जो यह सारे article अच्छी से देख लीजिए, नेक्स्ट इस अंटिल 1960s, 1907 तक क्या है, simultaneous selection होते थे बात में, वन इलेक्शन, वन इलेक्शन का idea को प्रपोज किया, इसको प्रमोट करने के बारे में बात किय थी, ठीक है, and बहुत सारे इसने प्रमोट किया है, तो यह हमारा जो topic है, important topic complete होते हैं, इसके लावा हमने वह कर चुके हैं, final life वाल असिस्टन है, उसको very very important, उसको revise कर लिजे, दो तिन बार.